तो भाइयों बैठो लेके पॉपकॉर्न और हो जाओ रंगीन। स्वागत है आपका फिर से इन Yogipedia 19। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं हमारी फिल्मी खबरों का सिलसिला विथ Ramayana News. अब इस मूवी को Ramayana बोलू, Ramayana बोलू या कुछ और, मेरे को तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है बॉस। फिल्म फेयर के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से हमें पता चला कि Ramayana का टाइटल चेंज हो रहा है और फिलहाल उसे एक वर्किंग टाइटल दिया गया है एज गॉड पावर। क्या मतलब हुआ इसका? हिंदी पौराणिक ग्रंथ पे बेस्ड फिल्म का नाम English God power? Really? God ही पावर दे अब सबको ऐसे टाइटल झेलने के लिए। कम से कम आदि पुरुष का टाइटल तो अच्छा था। ग्लोबल सिनेमा बनाने के चक्कर में ओरिजिनलिटी मत भूल जाना नितेश सर। वैसे Ramayana से जुड़ी एक और न्यूज ये भी है कि Ramayana अब ट्रिलॉजी नहीं होगी, इसके होंगे सिर्फ दो पार्ट, जिसकी शूटिंग साइमल्टेनियसली एक साथ होने वाली है, जिसके लिए टीम ने 350 दिन का शूट शेड्यूल तैयार किया है जो चलेगा दिसंबर 2025 तक। फिर मेकर्स इन दोनों पार्ट को एक साल के टाइम स्पैन में रिलीज करेंगे। प्लान अच्छा है वैसे, बस टाइटल मत चेंज कर देना प्लीज। अगली न्यूज, भाई अगर Prabhas के फैन हो तो पहली न्यूज तो ये सुनो कि जो विष्णु मंचू की कन्नप्पा मूवी आ रही है उसमें है Prabhas का एक कैमियो रोल, लेकिन कन्नप्पा के रोल के लिए Prabhas किसी तरह का रिम्यूनरेशन नहीं लेने वाले हैं। रिम्यूनरेशन यानी काम के बाद मिलने वाला पगार, पैसा। So he is not charging any money. Very good Prabhas, very good. Adipurush में श्री राम जी को लेकर जो कांड किया है ना, उसके बाद तो पैसा बनता भी नहीं है आपका। जोक था, जोक था, कमेंट्स में गालियां मत दे देना प्लीज। लेकिन Prabhas से जुड़ी एक और न्यूज है, कल्कि के बिहाइंड the scenes आपने देखे ही होंगे, नहीं देखे तो यूट्यूब पर From Skratch सर्च करोगे तो ये वीडियो आपको मिल जाएगी। तो इसका रिसेंटली फोर्थ एपिसोड आया है जिसमें Prabhas अपने रोबोट Bujji को एक बॉडी बना के दे रहे हैं, कार वाली बॉडी। वैसे इसके पहले तीन एपिसोड की बिल्कुल भी हाइप नहीं थी, लेकिन फोर्थ एपिसोड की थोड़ी हाइप बनाई गई है मेकर्स के द्वारा, और इसमें भी एक क्लिफ हैंगर छोड़ा है कि 22 मई को कुछ रिवील करेंगे। तो देखते हैं ये Bujji का क्या सीन है 22 मई को। वैसे बैटमैन के बैट मोबाइल जैसा कुछ तो है, कार, you know. अगली न्यूज, Prime वाले अपनी सीरीज को प्रमोट करने के लिए अजब गजब तरीके फंडे यूज कर रहे हैं। पहले पंचायत के लिए लौकी का यूज किया और अब Mirzapur के लिए क ख ग घ का इस्तेमाल हो रहा है। Mirzapur का फर्स्ट सीजन देख लो, पता चल जाएगा कि मैं क्या और क्यों बोल रहा हूं। कुछ पोस्टर्स उन्होंने डाले हैं with hashtag M S three W means Mirzapur season three when. अब ये वेन हमें क्या पता होगा, बहन, हाँ बहन ही बोलना था बस राइमिंग के लिए, वेन बहन, सिंपल। ले आओ यार सीजन जल्दी, चार साल हो गए सीजन टू को आए, नहीं खेलना हमें क ख ग घ म द।
<clears throat> नेक्स्ट न्यूज, Devara का फर्स्ट सॉन्ग फियर हुआ है रिलीज और वो भी पूरे पांच लैंग्वेजेस में। सॉन्ग में Devara यानी कि Jr. NTR के ग्लिम्स तो है ही, साथ में Anirudh भी दिख रहे हैं गाना गाते हुए। सॉन्ग की सिनेमेटोग्राफी अच्छी लग रही है और साथ में Anirudh का म्यूजिक भी एज यूजुअल कैची है। बट यार मुझे पर्सनली सॉन्ग में थोड़ा विक्रम और थोड़ा लियो इनके बीट्स का कॉम्बिनेशन लगा। क्या आपको भी ऐसा ही लगा? कमेंट्स में जल्दी से बता दो। वैसे Devara से याद आया, Jr. NTR की एक और फिल्म का हो गया है अनाउंसमेंट। यस, Prashanth Neel के साथ हो रहा है Jr. NTR का कोलैब और फिल्म की शूटिंग भी इसी साल अगस्त में शुरू की जाएगी। पता यह भी चल रहा है कि इसके साथ करण जौहर भी जुड़ गए हैं जो हिंदी बेल्ट का बिजनेस संभालेंगे और उन्होंने इस फिल्म के लिए टाइटल भी सजेस्ट किया है एज Dragon. अच्छा टाइटल है वैसे। आ, वैसे क्या आपको पता है ब्रह्मास्त्र का पहला टाइटल Dragon ही था? और हाँ, Prashanth Neel के प्रशांत से याद आया कि Ranveer Singh और प्रशांत वर्मा का जो कोलैब होने वाला था फॉर फिल्म कॉल्ड राक्षस, वो अब क्रिएटिव डिफरेंसेस के चलते नहीं हो रहा। Feeling very sad, even bad for Ranveer Singh. पहले डॉन गई, अब राक्षस भी। कहा तो ये भी जा रहा है कि शक्तिमान का भी कुछ आता पता नहीं है। वैसे इसका रीजन बताया जा रहा है कि Ranveer Singh फिलहाल अपनी फैमिली को प्रायोरिटी देना चाहते हैं और देना भी चाहिए। बाप जो बनने जा रहे हैं अपने Ranveer Singh. चलो फिल्मों में ना सही लेकिन पर्सनल लाइफ में मेहनत का फल तो मिल रहा है। पर अब क्योंकि Ranveer Singh is out of the project, Prashanth Neel को अब कास्टिंग प्रोसेस फिर से स्टार्ट करनी पड़ेगी। नो प्रॉब्लम प्रशांत भाई, ऋतिक को ले लेना आप, मस्त है बंदा। नेक्स्ट न्यूज, 12 जुलाई 2024 को होगा तीन फिल्मों का क्लैश, क्योंकि Indian 2 ने कर दी है अपनी रिलीज डेट फ्लैश 12 जुलाई, you know. इसका फर्स्ट सॉन्ग आएगा 22 मई को, जहां भी अगेन Anirudh ही म्यूजिक देंगे। पर एक मिनट, 12 जुलाई को अक्षय कुमार की सरफिरा और जॉन अब्राहम की वेदा भी तो आ रही है। हाँ, अब इस क्लैश से फायदा किसको ही होगा, तो देख लो मेकर्स, थोड़ा अपने शेड्यूल को इधर उधर करके। अगली न्यूज, बताया जा रहा है कि करण जौहर और Tiger Shroff कर रहे हैं collab for a big budget film, जिसकी अनाउंसमेंट शायद जून के एंड में होगी। न्यूज की माने तो करण जौहर और Tiger Shroff ने बहुत सारे स्क्रिप्ट्स को देखने के बाद Tiger Shroff के कमबैक के लिए एक स्क्रिप्ट फाइनल की है और ये फिल्म धर्मा प्रोडक्शन के अंडर बनेगी, जिसको 2025 में रिलीज किया जाएगा। वैसे Tiger Shroff के अच्छे कमबैक के लिए ये जरूरी भी था, बस टाइगर भाई उछल उछल के कूदी मारना बंद करे एंड एक्टिंग पे ध्यान दे दे तो सब अच्छा हो जाएगा। अगली न्यूज, किसी ट्विटर अकाउंट पे एक वीडियो डाला गया है जिसके बाद वो वायरल भी हो चुका है, जिसमें आप देख सकते हो Ajay Devgan कॉप रोल में भीड़ू रहे हैं। I mean भिड़ रहे हैं ओजी भीड़ू से, आई I mean mean, अपने जैकी श्रॉफ के साथ, जो कि है Singham Again का एक शूट सीक्वेंस जिसको श्रीनगर में शूट किया जा रहा है। साथ में अगर आप नोटिस कर सकते हो कि इनके बॉडी डबल भी इसी में है।
इत्तू से शॉट के लिए बॉडी डबल। खैर, पर ये जो कैमरामैन देख रहे हो, वैसे शक्ल तो नहीं दिख रही है, पर ये है Rohit Shetty सर खुद। तो बेसिकली बताना ये है कि Singham Again के कुछ फाइनल सीक्वेंसेस शूट किए जा रहे हैं। अब बात करते हैं कुछ ट्रेलर्स और ग्लिम्प्स की। शुरुआत मेरे फेवरेट सीरीज Gullak से। Gullak वेब सीरीज का फोर्थ पार्ट आ रहा है एंड मैं इतना खुश हो गया उसे देखने के बाद कि क्या ही बताऊं। अगर आपने मेरा Gullak सीरीज का रिव्यू देखा हो तो ये पहली ऐसी कोई सीरीज थी जिसे मैंने फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार्स की रेटिंग दी थी। अगर आपने ये सीरीज नहीं देखी है तो पहले जाके देख लो बॉस, क्योंकि अगर आप पंचायत सीरीज के फैन हो तो आप इसे जरूर पसंद करोगे। रॉ रस्टिक, यार लगता है जैसे अपने ही घर की कहानी हो जिसे आप छोटे छोटे किस्सों में देख रहे हो। और मिश्रा परिवार वापस आ रहा है Gullak के आ, सीजन फोर में, जहां अब इनका छोटा बेटा बड़ा हो गया है। समझ रहे हो ना, बड़ा हो गया है। और अब ये परिवार कैसे इस सिचुएशन को टैकल करता है ये इसमें दिखाएंगे। मतलब पेरेंटिंग वर्सेस एडल्टिंग वाला ये सीजन होने वाला है। भाई मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं फॉर this season. Series आ रही है सोनी लिव पे सेवेंथ जून से। और लास्ट में धमाकेदार टीजर की बात, अगर आप मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग इस गाने के फैन हो तो भाई साहब बी अवेयर, क्योंकि आ रहा है Munjya या मुंझा, जे वाई ए है ना, तो Munjya ही होगा। Maddock Films के तरफ से एक टीजर आया है एंड भाई साहब क्या एंट्री मारी है Munjya ने। टीजर देखना आप एक बार। ये एक हॉरर कॉमेडी फिल्म होने वाली है और इसके मेकर्स वही है जिन्होंने STREE और भेड़िया बनाई थी। मेकर्स ये भी कह रहे हैं कि film Gen Z kids and पूरे फैमिली के लिए बनी है। इसमें बंटी और बबली फेम शर्वरी वाघ होगी एज अ लीड एक्टर। और बताया तो ये भी जा रहा है कि ये STREE का prequel है। इंटरेस्टिंग। ये मूवी STREE यूनिवर्स का ही पार्ट होगी एंड Munjya जो है वो इंडियन फिल्म का फर्स्ट एवर सीजीआई प्रोटैगनिस्ट होगा। ट्रेलर आएगा एग्जैक्टली 24 मई को और मूवी आ रही है 7 जून को थिएटर्स में। हो, इसके बाद इतने लंबे वीडियोस नहीं बनाऊंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।